तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल देख ही लिया होगा, आज हमारी वीडियो किस पर है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने रोज़ प्लांट में ज़्यादा से ज़्यादा बेसल सूट्स कैसे पाएँ। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि बेसल सूट्स होती क्या है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारा बेस है जहाँ से ये ग्राफ्ट हो रखा है प्लांट, हमारा रोज़ प्लांट। तो यहाँ से जितनी सूट्स आएंगी तो उसे बोलते हैं बेसल सूट्स। देख सकते हैं कि मेरे प्लांट में मैं ये नया प्लांट लगाया था नर्सरी से, और पहले इस पर एक्सपेरिमेंट किया और तब आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं, अभी फ़िलहाल गर्मी का मौसम चल रहा है, अप्रैल चल रहा है और 35 डिग्री से तापमान ऊपर ही है, और गर्मियों में इतनी बढ़िया बेसल सूट्स। ये दे, ये देखिए, एक एक ये रही हमारी, और एक आप ये ये देख सकते हैं ये। और मैं अगर पॉट घुमाता हूँ तो तो एक हमारी बेसल सूट ये है, ये आप देख सकते हैं, ये रही। और एक हमारी ये है। और अगर मैं और घुमाता हूँ पॉट तो ये हमारी एक शूट। और तो दोस्तों, ऐसी शूट आप भी अपने गुलाब में कैसे लाएं, तो उसका मैं ट्रिक बताता हूँ। और केवल बेसल सूट्स ही नहीं, आप देख सकते हैं ये नया प्लांट लाया था मैं, एक सूट यहाँ पर है और और ये हैं कितने सारे इसमें शूटिंग हो रखी है नई नई। तो तभी मैं ये नया प्लांट लाया था आपके लिए, ताकि मैं आपको बता सकूं। आप बिल्कुल बंच देख सकते हैं बेसल सूट्स का आप नीचे, तो कितनी सारी शूट्स हैं। तो बेसल सूट्स का यही फ़ायदा है, तो जितनी बेसल सूट्स होंगी उतनी ही आपके गुलाब में, गुलाब के प्लांट में उतने ज़्यादा फ्लावर्स आएंगे। और सर्दियों में और भी बेहतरीन तरीके से बेसल सूट्स ग्रो होती है। तो जितनी ज़्यादा बेसल सूट्स होगी उतनी ज़्यादा ही आपको रिज़ल्ट मिलेगा फ्लावर के तौर पे। तो अब चलिए, अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इसके लिए क्या करें। सबसे पहले सबसे पहले आप इसमें जब प्लांट लाएं उसको लगा दें, और उसके साथ साथ लगाने के बाद अगर आप नया प्लांट लाए हैं तो उसको लगा दें। लगाने के साथ आप उसमें खाद वगैरह डाल दें, और नहीं अगर आपके पास पहले से है तो आप इसमें से थोड़ी मिट्टी हटा के और उसमें आप अपनी वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद वगैरह डाल दें। और आपको केमिकल अभी कुछ नहीं डालना है अगर आप नया प्लांट लाए हैं। और अगर आपके पास पुराना प्लांट है तो आप उसमें पोटाश वगैरह एन पी के बीस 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 ये डाल सकते हैं बस। और बेसल सूट्स वाला एक और ट्रिक है, वो मैं आपको बताता हूँ।
ये है वो जिसकी मैं आपको बात कर रहा था, जिसके वजह से आपके गुलाब में बहुत सारे बेसल सूट्स आएँगी और बेसल सूट्स के बाद आपके गुलाब में गुच्छों के गुच्छों में गुलाब लगेंगे। तो ये मैंने इसकी वीडियो मेरे चैनल पे उपलब्ध है, आप जाके देख सकते हैं। और इसको यूज़ करने का तरीका और इसको गुलाब में कैसे यूज़ करें, गुलाब में इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं, वो तो मैंने आपको दिखा दिया। बेसल सूट्स कितनी शानदार बेसल सूट्स ग्रो हुई है गर्मियों में, तो आप इसे यूज़ करें और रिज़ल्ट जब आए तो आप मुझे ज़रूर बताएँ। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको इसको कैसे यूज़ करना है। तो इसको मैंने खोल लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी ये लिड तो हटी नहीं मुझसे, ये बहुत ही टाइट थी, तो मैंने इसमें अपने ये जो कैंची है मैंने इसे छेद कर लिया है। और आप देख सकते हैं कैंची के आगे ये काला हो चुका है। इसमें एक गाढ़ा सा लिक्विड है, एक ऐसा गाढ़ा सा लिक्विड है। तो चलो इसको हम अब अपने प्लांट में डालते हैं। तो दोस्तों आपको एक लीटर पानी ले लेना है, जैसे कि मैंने ये जग में एक लीटर पानी लिया और इसमें अब मैं दो ग्राम ये करीब ये अपने उसमें डाल देता हूँ। ये मैंने करीब दो ग्राम इसमें डाल दिया है। ये करीब एक लीटर का मिक्सचर के लिए मैंने आपको बताया है। अब इसको हम ढंग से मिला लेंगे। दोस्तों ये जो हमारा लिक्विड फर्टिलाइज़र है, जो हमारा ताकत लिक्विड फर्टिलाइज़र है, ये बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र है। इसका रिज़ल्ट मैंने आपको पहले ही दिखा दिया है। अब ये मैंने इसमें घोल लिया है। अब मैं इसको अपने रोज़ प्लांट में डाल देता हूँ। तो दोस्तों चारों तरफ घुमा के आप इसको डाल दें। तो ये मैंने डाल दिया है। तो आप भी अपने घर में ऐसा ट्राई करके देखिए और अगर रिज़ल्ट आए तो आप ज़रूर बताएँ। ये डालने के बाद आप अपने रोज़ प्लांट के ऊपर स्प्रे भी ज़रूर कर दें। इतने ही मिक्सचर का जो मैंने आपको बताया दो ग्राम पर लीटर कॉम्बो मिला के आप स्प्रे बॉटल में डाल के स्प्रे कर दें, जिससे कि आपको और भी बढ़िया रिज़ल्ट मिले। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और आप ये ताकत फर्टिलाइज़र जल्द ही मंगवाएं, ऑनलाइन ऑर्डर करें। मैं इसकी लिंक आपको ज़रूर दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इनका फ़ोन नंबर भी, जिससे कि आपको आसानी हो मंगाने में। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.